Gyan24 में Suman Sharma का प्यार भरा नमस्कार। आज आप लोगों को एक इम्पॉर्टेंट बात बताने जा रही हूँ जिसको अगर आपने रोज़ाना बोलना शुरू किया, आ, मतलब ये लाइन है, इस लाइन को अगर रोज़ आप पूजा करने के टाइम पे बोलते हो या फिर दिन में बोलते हो तो आप अपनी लाइफ को मिराकुलसली चेंज होते हुए देखोगे। उससे पहले एक सक्सेस स्टोरी सुनाती हूँ, तब आपको समझ में आएगा कि मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रही हूँ। ये अ, इनकी सक्सेस स्टोरी है, इन्होंने लिखा है, कुछ अचीवमेंट्स हैं इनके, उसके बारे में लिखा है। अ, ये लिखती हैं, hi ma'am, this is my gratitude towards universe, God and all the angels. I am also very grateful to you for all the guidance. I was really at the lowest point when I started following your channel. Not only it, br- uh, it brought positivity back in my life, but you also encouraged, uh, me to feel that yes, everything is good and is fine. I have in a way stopped overthinking. My wish has come true. My SP is back. My career has started to move in direction. Thank you so much for making us realize the power of being thankful and gratitude towards the universe. You indeed are a true healer. Really thankful uh, to I falling short of words for what you are doing for each one out there. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much, dear. And this means a ro-, uh, um, means a lot. And yes, positivity की ताकत, ठीक है, positivity की ताकत के साथ साथ gratitude. आपने करना क्या है, क्योंकि नया साल शुरू हुआ है, सारे साल हमें कृपा चाहिए। जब भी ईश्वर के सामने आप प्रार्थना करने के लिए खड़े हो रहे हैं, पूजा करने के लिए खड़े हो रहे हैं, जनरली इंसानी फितरत है, हम जब भगवान के सामने जाते हैं धड़ाधड़ अपनी लिस्ट खोल के खड़े हो जाते हैं, भगवान ये दे दो, वो दे दो, आज तो ये काम बन जाना चाहिए, आज मुझे ये नौकरी मिल जानी चाहिए, आज शादी की बात हो जानी चाहिए, आज ये हो जाना चाहिए, आज पैसे आ जाने चाहिए, काम चल जाना चाहिए। बहुत सारी रिक्वेस्ट हो जाती है। सब अपनी जगह शायद सही है, मैं मना नहीं कर रही। हम ईश्वर के सामने अपनी लिस्ट नहीं रखेंगे तो किसके सामने रखेंगे? वही तो हम, वही तो हमें देने वाले हैं, तो उनके सामने तो सब कुछ बोलना है, बेशक से बोलना है, लेकिन उससे पहले कभी भी अपनी लिस्ट रखने से पहले एक काम ज़रूर कीजिए, उनकी कृपा के लिए शुक्राना कीजिए, धन्यवाद कीजिए। एक हैबिट रखिए कि जब भी आप ईश्वर के सामने जाते हैं, कभी भी आप मंदिर के सामने से गुजरें, कभी भी आप अपने घर में मंदिर के सामने से गुजरें, बाहर मंदिर के सामने से गुजरें, ईश्वर के सामने जब भी आएँ, सिर्फ इतना बोलें, हे ईश्वर तेरा लाख लाख धन्यवाद इस कृपा के लिए। उनकी कृपा मांगे, उनकी कृपा के लिए शुक्राना अदा करें, धन्यवाद दें। आप जितनी बार धन्यवाद देंगे, जितनी बार grateful होंगे, gratitude देंगे, आपकी लाइफ वैसे ही मिराकुलसली चेंज हो जाएगी। फिर आपको कुछ भी चीज़ मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, हो सके तो इसको लिखने की आदत डालिए।
रात में सोने से पहले आप एक डायरी बना के रखिए, उसमें रोज़ाना एक नियम रखिए कि कुछ ना कुछ चीज़ के लिए आप ईश्वर को धन्यवाद देंगे, आप शुक्राना अदा करेंगे। जो लोग लॉ ऑफ अट्रैक्शन में यूनिवर्स कनेक्शन पे कनेक्टेड हैं वो बहुत अच्छे से जानते होंगे कि हम gratitude की बात कर रहे हैं और gratitude कितना इंपॉर्टेंट है हमारे लाइफ में। ये thankyou word, इसे हम गोल्डन वर्ड बोलते हैं, मैजिकल वर्ड बोलते हैं। क्यों बोलते हैं, क्यों ये thankyou word इतना इफेक्टिव होता है हमारी लाइफ में? जो यूज़ करते हैं उन्हें बहुत अच्छे से पता चल गया होगा। यहाँ पे हम ईश्वर से रिलेटेड बातें करते हैं, व्रत करते हैं, पूजा करते हैं अपनी मनोकामनाओं के लिए, अच्छी इच्छा की पूर्ति के लिए। यहाँ पे मैं कृपा की बात कर रही हूँ, वही कृपा जिसे हम gratitude या फिर धन्यवाद, शुक्राना अदा करके भगवान की कृपा, भगवान की blessings मांगते हैं, ठीक है। इस कृपा के लिए आप रोज़ाना एक नियम रखिए कि रात में सोने से पहले ईश्वर का, ईश्वर की कृपा के लिए हम धन्यवाद करेंगे, ठीक है। बार बार बोल रही हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। आप चाहें तो कुछ भी नहीं, सिर्फ धन्यवाद शब्द भी लिख सकते हैं। कम से कम दो, चार, दस, ग्यारह, जितनी बार आपका मन करे उतनी बार सिर्फ धन्यवाद, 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 thank you, thank you, thank you, ठीक है। हे ईश्वर, तेरी कृपा के लिए धन्यवाद, आज की कृपा के लिए धन्यवाद। आप सिर्फ कृपा के लिए धन्यवाद करना शुरू करें, आप देखेंगे हर दिन आपका चेंज होना शुरू होगा, ठीक है। अभी आ, कुछ दिनों में लोहड़ी है, कुछ दिनों में संक्रांति का त्यौहार भी है। लोहड़ी के त्यौहार में हम आग जलाते हैं, ठीक है, और लोहड़ी मनाते हैं। मैं ये बोलूँगी कि अभी सात तारीख है और चौदह की लोहड़ी होती है, तो अभी सात दिन बाकी है, तो कोई ना कोई टेक्निक आप ज़रूर करिएगा। बहुत सारे लिखने के टेक्निक हैं, जैसे कि triple two, triple three, triple four, triple seven, बहुत इफ़ेक्टिव टेक्निक्स हैं ये सारे। आप चाहें तो अपनी कोई सी भी विश, एक विश ही इसमें आपको लिखनी होती है, एक विश के लिए एक लाइन ड्राफ्ट कीजिए, प्रेजेंट टेंस में हो सके तो ज़रूर ड्राफ्ट करिए, ऐसे कि वो विश आपको मिल गई है। सपोज़ मुझे नौकरी मिल गई है, मैं बहुत खुश हूँ, धन्यवाद ईश्वर, धन्यवाद, thankyou universe, कुछ भी, ब्रह्मांड की सारी शक्तियों को बहुत बहुत धन्यवाद। इस तरह से करते हुए एक लाइन ड्राफ्ट कीजिए। इस लाइन को तैंतीस बार पहले दिन लिखेंगे, तैंतीस बार दूसरे दिन, तैंतीस बार तीसरे दिन, thirty three times, thirty three times, thirty three times. तो ये हो गया ट्रिपल थ्री टेक्निक। सेम इसी तरह अगर ट्रिपल टू टेक्निक कर रहे हो तो twenty two times first day, twenty two times second day, twenty two times third day. अगर आप ट्रिपल वन टेक्निक कर रहे हैं तो eleven times first day, eleven times second day, eleven time थर्ड डे। तो इस तरह से करके आप ये टेक्निक्स अपने हिसाब से जो भी आपको कन्वीनियंट लगता है कि हम ट्रिपल वन करना चाहते हैं या फिर हम ट्रिपल टू करना चाहते हैं, ट्रिपल थ्री, ट्रिपल फाइव या फिर ट्रिपल सेवन, इनमें से पांचों में से जो भी आपको कन्वीनियंट डेज लगते हैं अपनी विश के लिए वो करिए करके। और जब लोहड़ी जिस दिन जलेगी, अगर आपके आसपास कहीं लोहड़ी जलती है तो उस दिन आप ये लिखे हुए पेपर्स को लोहड़ी की आग में जला दीजिएगा। मैं क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि लोहड़ी की आग बहुत पावन आग होती है, बहुत डिवाइन होती है वो फायर, और उसमें जब आप ये जला देते हो तो एक अलग से एनर्जीज़ की शक्ति है। तो आपने जो लिखा है वो सच होगा ही होगा, बस आपको विश्वास रखना है, डेस्परेट नहीं होना है, वेट करना है अपनी विश के लिए। और आपकी विश सच्ची होनी चाहिए, सच्ची होनी चाहिए, positive होनी चाहिए, किसी के आ, किसी को भी हार्म करने के मकसद से कोई विश नहीं होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान आपको रखना है, ठीक है। तो प्योरिटी के साथ आप स्क्रिप्टिंग शुरू कर सकते हैं और फिर लोहड़ी के दिन ऐसे, अगर आपके आसपास कोई लोहड़ी जल ही नहीं रही है तो फिर क्या करें, फिर आप खुद से एक कैंडल लेके जाइए घर के बाहर, वहाँ पे आप इसको जला के इसके राख को हवा में उड़ा दीजिए, यूनिवर्स में रिलीज़ कर दीजिए, जाने दीजिए, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा टेक्निक है, बहुत ईजी है, लेकिन हाँ बहुत इफेक्टिव है। आप लोग करके देखिएगा। अभी क्योंकि त्यौहार का टाइम आ रहा है और मैं हमेशा कहती हूँ कि जब भी कोई त्यौहार के टाइम आते हैं तो उस समय वाइब्रेशंस हाई होती हैं, कुछ भी लिखा गया, कुछ भी मांगी गई चीज़ पूरी होती ही है। ओके, सो इसी के साथ विदा लेती हूँ, धन्यवाद।